Hello friends, welcome to Studykar. मैं हूं आपका दोस्त प्रभाकर। आज के इस महत्वपूर्ण लेक्चर में हम डिस्कस करने वाले हैं 6 October 2023 के मोस्ट important current affairs के क्वेश्चन। तो आप इस पूरे लेक्चर को बहुत ही ध्यान से लास्ट तक जोड़ देखिएगा। आज का पहला और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एशियन गेम्स 2023 में भारत ने स्क्वाश मिक्स्ड डबल्स में कौन सा मेडल जीता है? आंसर हो जाएगा गोल्ड मेडल। तो दोस्तों, एशियन गेम्स के बारहवें दिन भारत ने कुल पांच मेडल जीते हैं, जिसमें से तीन गोल्ड मेडल हैं, एक सिल्वर मेडल है और एक ब्रॉन्ज मेडल है। इस प्रकार से अब भारत के पास छियासी मेडल हो गए हैं, जिसमें से 21 गोल्ड मेडल हैं। दोस्तों, ये भारत का अब तक का सबसे अच्छा प्रदर्शन है। पिछली बार जो सबसे अच्छा प्रदर्शन किया था वो किया था 2018 में। 2018 में भारत ने अपना सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करते हुए 70 मेडल जीते थे, जिसमें 16 गोल्ड मेडल थे। लेकिन 2023 में उससे भी अच्छा प्रदर्शन किया है, तो अब तक छियासी मेडल आ गए हैं, जिसमें से 21 गोल्ड हैं। दो तीन दिन का खेल और बचा हुआ है तो उसमें भी मेडल आएंगे, यानी ये जो मेडलों की संख्या है ये और भी बढ़ सकती है। अब हम बात करते हैं बारहवें दिन के भारत के मेडल की। तो दीपिका पल्लिकल और हरिंदर पाल सिंह ने स्क्वाश मिक्स्ड डबल्स में गोल्ड मेडल जीता है। इसके अलावा तीरंदाजी यानी आर्चरी के कंपाउंड राउंड में ज्योति सुरेखा, अदिति गोपीचंद स्वामी और परनीत कौर की तिकड़ी ने भारत को गोल्ड मेडल दिलाया है। इसके अलावा ओजस प्रवीण, अभिषेक वर्मा और प्रथमेश समाधान की तिकड़ी ने आर्चरी यानी तीरंदाजी के मेंस कंपाउंड में गोल्ड मेडल दिलाया है। दोस्तों, स्क्वैश मेंस सिंगल्स में सौरभ घोषाल ने सिल्वर मेडल जीता है और रेसलिंग में अंतिम पंघाल ने ब्रॉन्ज मेडल हासिल किया है। अगर हम अब तक की मेडल टैली की बात करें तो चाइना पहले स्थान पर है, इसने कुल टोटल 322 मेडल जीते हैं। जापान ने एक सौ सैंतालीस, साउथ कोरिया ने एक सौ उनचास और इंडिया चौथे स्थान पर है, इसने छियासी मेडल जीते हैं, जिसमें से इक्कीस गोल्ड हैं, बत्तीस सिल्वर हैं और तैंतीस ब्रॉन्ज मेडल हैं। आप इस पूरे लेक्चर को बहुत ही ध्यान से लास्ट तक देखिएगा। लास्ट में आपसे एक क्वेश्चन पूछा जाएगा जिसका आंसर कमेंट बॉक्स में देना है। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन भी दबा लें, जिससे आपको समय पर सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल सकेगा। PDF के लिए आप हमारे Telegram Channel से जुड़ जाइएगा। आपको टेलीग्राम पर जाना है, Studykar ऑफिशियल सर्च करना है तो हमारा चैनल मिल जाएगा। उस चैनल को ज्वाइन करना है तो आपको PDF भी मिल जाएगा। दोस्तों, अगर आपको लेक्चर पसंद आता है तो आप इसे लाइक करें, शेयर करें सभी दोस्तों को सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर। अगला प्रश्न है, साहित्य का नोबेल पुरस्कार जॉन फोसे को दिया गया है, उनका संबंध किस देश से है? तो उनका संबंध नॉर्वे से है। तो नॉर्वे के लेखक जॉन फोसे को साहित्य का नोबेल पुरस्कार 2023 दिया गया है। तो नोबेल पुरस्कार देने वाली कमेटी ने यह कहा है कि जो जॉन फोसे के नाटक हैं और जो कहानियां हैं ये उन लोगों को आवाज देती हैं जो अपनी बातों को कहने में सक्षम नहीं थे। जॉन ने अपने नाटकों में ड्रामा के जरिए उन इंसानी भावनाओं को जाहिर किया है जो आमतौर पर जाहिर नहीं की जा सकती हैं। तो अगर हम जॉन फोसे की किताबों की बात करें तो इनकी किताबों को 40 से अधिक भाषाओं में ट्रांसलेट किया जा चुका है। अब एक सवाल आता है कि अब तक कितने लोगों को साहित्य का नोबेल पुरस्कार मिल चुका है? आंसर होगा इसका 120 लोगों को। इन 120 लोगों में 17 महिलाएं हैं। अगर हम बात करें भारत में साहित्य में नोबेल पुरस्कार किसे मिला है तो वो मिला है रविन्द्रनाथ टैगोर को, उनकी पुस्तक गीतांजलि के लिए। कब दिया गया था? 1913 में। दोस्तों 2022 का जो साहित्य का नोबेल पुरस्कार था वो दिया गया था फ्रेंच लेखिका एनी अर्नो को। अगला प्रश्न है, विश्व शिक्षक दिवस 2023 कब मनाया गया है? आंसर हो जाएगा इसका 5 अक्टूबर को। तो हर साल 5 अक्टूबर को शिक्षकों, शोधकर्ताओं और प्रोफेसरों के काम को मान्यता देने के लिए विश्व शिक्षक दिवस मनाया जाता है। 2023 की थीम याद रखिएगा, हमें जो शिक्षा चाहिए उसके लिए शिक्षकों की आवश्यकता, शिक्षकों की कमी को दूर करने के लिए वैश्विक अनिवार्यता। तो ये है 2023 की थीम। उन्नीस सौ चौरानबे में यूनेस्को ने 5 अक्टूबर को विश्व शिक्षक दिवस मनाने की घोषणा की थी। भारत में जो राष्ट्रीय शिक्षक दिवस है ये 5 सितंबर को मनाया जाता है डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन के जन्म दिवस पर, और राष्ट्रीय शिक्षा दिवस मनाया जाता है भारत में 11 नवंबर को मौलाना अबुल कलाम आजाद की जयंती पर। अब हम बात करते हैं यूनेस्को की, क्योंकि अभी यहाँ पर बात आई थी यूनेस्को की। तो यूनेस्को का फुल फॉर्म होता है United Nation Educational Scientific and Cultural Organisation. इसकी स्थापना 16 नवंबर 1945 को हुई थी और जो यूनेस्को है ये संयुक्त राष्ट्र की एक विशेष एजेंसी है। इसका मुख्यालय पेरिस में है और पेरिस कहाँ है? फ्रांस में। इसके जो मेंबर हैं वो हैं 193। महानिदेशक कौन है वर्तमान में? तो वो है आड्रे अजोले। और इसका उद्देश्य है सभी के लिए गुणवत्तापूर्ण शिक्षा और उन्हें उम्र भर सीखने के लिए प्रेरित करना। आपको एक और महत्वपूर्ण दिवस याद रखना है जो कि 6 अक्टूबर को मनाया जाता है, वो दिवस है विश्व सेरेब्रल पाल्सी दिवस। और 2023 की थीम याद रखिएगा इसकी टुगेदर स्ट्रॉन्गर है। सेरेब्रल पाल्सी एक ऐसी बीमारी है या बीमारियों का एक समूह है जिसमें मरीज की मांसपेशियों पर उसका कंट्रोल नहीं रहता है। तो इस बीमारी के प्रति जागरूकता बढ़ाने के लिए यह दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य में टोटो भाषा का शब्द संग्रह जारी किया जाएगा? आंसर हो जाएगा इसका पश्चिम बंगाल में। तो दोस्तों पश्चिम बंगाल में केवल 1600 व्यक्तियों के द्वारा ये टोटो भाषा बोली जाती है और अब ये विलुप्त होने की कगार पर है। तो विलुप्त होने से बचाने के लिए इसका एक शब्दकोश यानी इसकी डिक्शनरी को 7 अक्टूबर 2023 को कोलकाता में जारी किया जाएगा। टोटो भाषा की बात करें तो यह एक चीनी तिब्बती भाषा है जो भूटान की सीमा से लगे पश्चिम बंगाल के कुछ हिस्सों में टोटो जनजाति के व्यक्तियों के द्वारा बोली जाती है। यूनेस्को के द्वारा इस भाषा को लुप्त प्राय भाषा के रूप में सूचीबद्ध किया गया है। दोस्तों, जो टोटो भाषा है ये मुख्य रूप से मौखिक रूप से बोली जाती है, यानी इस भाषा का साहित्य नहीं है, यानी इस भाषा में ना तो कोई किताबें लिखी गई हैं, ना कोई बड़ा ग्रंथ लिखा गया है, इसलिए ये लोगों में पहुंच ही नहीं पाती। लोग बोलते बस हैं लेकिन लिखते इसमें कुछ नहीं है। ठीक है, इसमें साहित्य एक भी नहीं लिखा गया है, जिसके कारण ये भाषा विलुप्त होने की कगार पर पहुंच गई है। पद्मश्री से सम्मानित धनीराम टोटो ने साल 2015 में इसकी एक लिपि डेवलप की थी। तो ये आप देख सकते हैं, ये हैं धनीराम टोटो जी। तो उनके द्वारा एक लिपि विकसित की गई है जिससे इस भाषा को बचाया जा सके। दोस्तों, यहाँ पर बात आई है भाषा की, तो हम भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में शामिल 22 भाषाओं को एक बार रिवाइज कर लेते हैं। तो 22 भाषाएं कौन कौन सी हैं? असमिया, बांग्ला, गुजराती, हिंदी, कन्नड़, कश्मीरी, कोंकणी, मलयालम, मणिपुरी, मराठी, नेपाली, ओडिया, पंजाबी, संस्कृत, सिंधी, तमिल, तेलुगु, उर्दू, बोडो, संथाली, मैथिली और डोगरी। तो ये भाषाएं हैं हमारे भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में। अब कौन सी भाषा कब शामिल हुई, ये भी क्वेश्चन बनता है। तो 1967 में सिंधी भाषा शामिल हुई थी, उन्नीस सौ बानबे में कोंकणी, मणिपुरी और नेपाली को शामिल किया गया था, 2003 में बोडो, डोगरी, मैथिली और संथाली को शामिल किया गया था। तो हमारा जो मूल संविधान है उसमें 14 भाषाएं शामिल थीं, अब लेकिन कितनी हो गई हैं? 22 भाषाएं हो गई हैं। बात आई है यहाँ पर पश्चिम बंगाल की, तो पश्चिम बंगाल की राजधानी है कोलकाता, राज्यपाल हैं सीवी आनंद बोस, मुख्यमंत्री हैं ममता बनर्जी। विधानसभा की यहाँ पर दो सौ चौरानबे सीटें हैं, राज्यसभा की 16 सीटें हैं और लोकसभा की 42 सीटें हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिक्किम राज्य में किस नदी में अचानक बाढ़ आने से कई क्षेत्रों से संपर्क टूट गया है? आंसर हो जाएगा तीस्ता नदी। तो सिक्किम में तीस्ता नदी में अचानक से बाढ़ आ गई, जिसके कारण कम से कम 7 लोगों की मौत बताई जा रही है और बड़ी संख्या में लोग घायल या लापता भी बताए जा रहे हैं। अब ये बाढ़ क्यों आई, चलिए इसको हम समझने का प्रयास करते हैं। दोस्तों, सिक्किम जो है ऊंचाई वाला क्षेत्र है और ऊंचाई वाले क्षेत्रों में बर्फ जमा होती है, बर्फ की बड़ी-बड़ी चट्टानें जमा होती हैं जिसे हम ग्लेशियर बोलते हैं। तो ये ग्लेशियर पिघलते रहते हैं और जब ये पिघलते हैं तो इनका पानी नीचे की तरफ आता है और नीचे की तरफ जब ये पानी आता है तो झीलों में भर जाता है। तो इसी प्रकार की घटना अभी हुई है कि जो हिमालय के क्षेत्र का जो ग्लेशियर था वो पिघल रहा था और उसका पानी लिहोनक झील में जमा हो रहा था। लेकिन हुआ क्या है 4 अक्टूबर को कि एक बड़ा सा ग्लेशियर पिघल जाता है एकदम से, जिससे इसका पूरा पानी इस लिहोनक झील में आ जाता है और इस लिहोनक झील के टूटने के कारण ये झील टूट जाती है और इसका पानी तीस्ता नदी में चला जाता है और तीस्ता नदी में अचानक से बाढ़ आ जाती है, जिसके कारण ये नुकसान होता है। दोस्तों, इस बाढ़ के कारण जो सिक्किम का चुंगथांग बांध था उसको नुकसान पहुंचता है और तीस्ता पर जो तीन जल विद्युत परियोजनाएं चल रही थी वो भी पूरी तरह से प्रभावित हो गई हैं। तो इस प्रकार का नुकसान हो गया है सिक्किम में। सिक्किम की बात आई है तो ये नॉर्थ ईस्ट का स्टेट है, राजधानी इसकी गंगटोक है, राज्यपाल हैं लक्ष्मण प्रसाद आचार्य, मुख्यमंत्री हैं प्रेम सिंह तमांग। दोस्तों याद रखिएगा कि भारत का पहला जैविक राज्य कौन है? सिक्किम। विश्व की तीसरी सबसे बड़ी चोटी कंचनजंगा यहीं पर है और जो कंचनजंगा राष्ट्रीय उद्यान है ये भी यहीं पर है। और सिक्किम की जो सीमा है ये भूटान, नेपाल और चाइना से मिलती है। तो आपसे एक क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि भारत का वह प्रदेश कौन सा है जो भूटान, नेपाल और चाइना के साथ अपनी सीमा साझा करता है? तो आंसर हो जाएगा सिक्किम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आरबीआई के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर यानी कार्यकारी निदेशक कौन बने हैं? आंसर हो जाएगा मुनीस कपूर। तो अभी हाल ही में आरबीआई के द्वारा एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर के रूप में मुनीस कपूर की नियुक्ति की घोषणा की है। दोस्तों मुनीस कपूर ने देश की मौद्रिक नीति को आकार देने में बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। अब यहां पर बात आई है आरबीआई की, तो आरबीआई की स्थापना 1 अप्रैल 1935 को हुई थी। मुख्यालय इसका मुंबई महाराष्ट्र में है। गवर्नर हैं शक्तिकांत दास, डिप्टी गवर्नर हैं doctor M D Patra, M Rajeshwar Rao और टी रविशंकर और स्वामीनाथन जे। उन्नीस सौ उनचास में आरबीआई का राष्ट्रीयकरण किया गया था। हाल ही में की गई कुछ महत्वपूर्ण नियुक्तियां भी डिस्कस कर लेते हैं। तो तरुण सोबती को नौसेना के उप प्रमुख के रूप में नियुक्त किया गया है। रघु श्रीनिवासन बीआरओ के चीफ बने हैं। K N Shanta Kumar PTI board के अध्यक्ष बने हैं। डॉक्टर दिनेश दास संघ लोक सेवा आयोग के सदस्य बने हैं। कैटरीना कैफ को यूनिक्लो इंडिया का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। निहार मालवी को पेंगुइन रैंडम हाउस का सीईओ बनाया गया है। श्रीनिवासन के स्वामी को ऑडिट ब्यूरो ऑफ सर्कुलेशन का चेयरमैन बनाया गया है और राहुल नवीन को ईडी के डायरेक्टर के रूप में नियुक्त किया गया है। अगला प्रश्न है, एंटी टेरर सम्मेलन का आयोजन कहां किया जा रहा है? आंसर हो जाएगा नई दिल्ली में। तो दोस्तों अभी हाल ही में केंद्रीय गृह एवं सहकारिता मंत्री अमित शाह ने नई दिल्ली में राष्ट्रीय जांच एजेंसी यानी एनआईए के द्वारा आयोजित आतंकवाद निरोधी सम्मेलन का उद्घाटन किया है। दोस्तों ये जो सम्मेलन है ये 5 और 6 अक्टूबर 2023 को आयोजित किया जाएगा। यहाँ पर बात आई है एनआईए की, यहाँ पर बात आई है एनआईए की तो इसे बोला जाता है नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी और यह एक राष्ट्रीय जांच एजेंसी है। एनआईए की स्थापना सन 2008 में हुई थी और इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है। वर्तमान में इसके महानिदेशक हैं दिनकर गुप्ता और यह भारत सरकार के द्वारा आतंकवाद का मुकाबला करने के लिए स्थापित किया गया था। दोस्तों मुंबई में जब 26/11 का हमला हुआ था इसके बाद इस एजेंसी की आवश्यकता महसूस की गई थी। तो इसका काम है आतंकवाद को रोकना। यहाँ पर बात आई है सम्मेलन की, तो 2023 के कुछ प्रमुख सम्मेलन डिस्कस कर लेते हैं। जैसे जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन 2023 का आयोजन नई दिल्ली में किया गया है और ब्रिक्स शिखर सम्मेलन 2023 जोहान्सबर्ग साउथ अफ्रीका में आयोजित किया गया है। वैश्विक बौद्ध शिखर सम्मेलन नई दिल्ली में हुआ है। जी सेवन शिखर सम्मेलन जापान में, राष्ट्रीय युवा सम्मेलन नई दिल्ली में, जैव ऊर्जा शिखर सम्मेलन नई दिल्ली में और श्री अन्न सम्मेलन नई दिल्ली में आयोजित हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस बैंक ने सुविधाजनक बैंकिंग सर्विस के लिए मोबाइल हैंड हेल्ड डिवाइस को लॉन्च किया है? आंसर हो जाएगा एसबीआई, यानी स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा अभी हाल ही में एक ऐसी डिवाइस बनाई गई है जो कि बहुत ही हल्की है और उसे हाथ के माध्यम से एक स्थान से दूसरे स्थान तक आसानी से ले जाया जा सकता है और इसका उद्देश्य है सुविधाजनक बैंकिंग सर्विस उपलब्ध कराना। दोस्तों, इस डिवाइस के माध्यम से जो ग्राहक हैं वो पैसे निकाल सकते हैं, पैसे जमा कर सकते हैं, पैसे का ट्रांसफर कर सकते हैं, अपने खाता का बैलेंस चेक कर सकते हैं और मिनी स्टेटमेंट निकाल सकते हैं। दोस्तों, ये जो डिवाइस है इसको जो ग्राहक सेवा केंद्र के एजेंट होते हैं वो किसी भी ग्राहक के घर ले जा सकते हैं और उनको बैंकिंग सर्विस प्रदान कर सकते हैं। खासतौर पर इस डिवाइस का फायदा उन लोगों को मिलेगा जो कि वरिष्ठ नागरिक हैं, यानी कि जो बुजुर्ग लोग हैं उनको इसका फायदा मिलेगा और जो दिव्यांग लोग हैं उनको भी इसका फायदा मिलेगा। अब हम बैंकिंग से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट current affairs डिस्कस करते हैं। तो एसबीआई कार्ड ने अपने सुपर प्रीमियम कार्ड अनुरूम को अभी हाल ही में लॉन्च किया है। भारत का पहला यूपीआई एटीएम मुंबई में लॉन्च किया गया है। पंजाब नेशनल बैंक ने पीएनबी जीएसटी सहाय ऐप को अभी हाल ही में लॉन्च किया है। इन्फिनिटी सेविंग अकाउंट को एक्सिस बैंक के द्वारा अभी हाल ही में लॉन्च किया गया है। यस बैंक ने all in one IRIS mobile app को अभी हाल ही में लॉन्च किया है और आरबीआई ने उद्गम पोर्टल को अभी हाल ही में लॉन्च किया है। अगला क्वेश्चन है, Tata literature live life time achievement award से किसे सम्मानित किया गया है? आंसर हो जाएगा अंबाई को। तो तमिल लेखिका है अंबाई, तो उन्हें Tata literature live life time achievement award से सम्मानित किया गया है। और जो अंबाई हैं वह एक नारीवादी लेखिका हैं, यानी वो महिलाओं के लिए लिखती हैं। उन्हें 2021 में तमिल भाषा का साहित्य अकादमी पुरस्कार भी दिया गया था। अब हम बात करते हैं Tata literature live life time achievement award की। तो यह पुरस्कार भारतीय लेखन और साहित्य में उत्कृष्ट योगदान देने के लिए दिया जाता है। यह पुरस्कार Anita Desai, Mark Tully, Amitav Ghosh, Ruskin Bond जैसे प्रसिद्ध लेखकों को मिल चुका है। हाल ही में प्रदान किए गए कुछ प्रमुख पुरस्कार डिस्कस करते हैं। तो सुधा मूर्ति जी को ग्लोबल इंडियन अवार्ड प्राप्त हुआ है और रुई किसियांग झांग को शास्त्र रामानुजन पुरस्कार मिला है। वहीदा रहमान जी को दादा साहब फाल्के अवार्ड मिला है 2021 का। स्वाति नायक को नॉर्मन वोरलॉग फील्ड अवार्ड मिला है। नजमा अख्तर को शिक्षा के क्षेत्र में लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड मिला है।
विजयवाड़ा रेलवे स्टेशन को ग्रीन रेलवे स्टेशन का सर्टिफिकेट मिला है। Praveena Anjana Miss International India बनी है 2023 की। सत्यजीत मजूमदार को doctor VG Patel memorial award 2023 मिला है। दोस्तों, आज का अंतिम प्रश्न है, भारत की सातवीं सबसे अमीर व्यक्ति कौन बनी है? तो वो बनी है सावित्री जिंदल। तो दोस्तों, भारत की सबसे अमीर महिला सावित्री जिंदल ने पैसों के मामले में स्टील किंग के नाम से मशहूर लक्ष्मी मित्तल को पीछे छोड़ दिया है। सावित्री जिंदल की जो नेटवर्थ है वो है 18.7 बिलियन डॉलर और इसके साथ ही वो सातवीं सबसे अमीर भारतीय बन गई हैं। लक्ष्मी मित्तल की बात करें तो उनकी मौजूदा नेटवर्थ है 17.2 बिलियन डॉलर की। सावित्री जिंदल ओपी जिंदल ग्रुप की चेयरमैन है। सावित्री जिंदल ने इस साल की शुरुआत से अभी तक करीब 5 बिलियन डॉलर की संपत्ति बनाई है। चलिए दोस्तों, अब हम कल के Current Affairs को रिवाइज करते हैं, फिर इसके बाद जनरल नॉलेज के पिटारे को डिस्कस करेंगे। लास्ट में आपसे क्वेश्चन पूछेंगे जिसका आंसर कमेंट बॉक्स में देना है। तो कल का पहला क्वेश्चन था, संप्रीति 11 अभ्यास भारत और किस देश के बीच आयोजित किया जा रहा है? तो ये भारत और बांग्लादेश के बीच आयोजित किया जा रहा है। क्रिकेट का ईरानी कप 2023 किसने जीता है? शेष भारत ने। ग्लोबल मोबाइल स्पीड रैंकिंग में भारत किस स्थान पर पहुंच गया है? सैंतालीसवें स्थान पर। विश्व पशु दिवस कब मनाया जाता है? 4 अक्टूबर को। रसायन का नोबेल पुरस्कार 2023 किसे दिया गया है? माउंगी बावेंडी, लुइस ब्रुस और एलेक्सी एकीमोव को। विश्व बैंक ने 2023-24 के लिए भारत की जीडीपी वृद्धि दर कितनी रखी है? 6.3%। एशियन गेम्स 2023 में नीरज चोपड़ा ने कौन सा मेडल जीता है? गोल्ड मेडल जीता है। आईसीसी ने ओडीआई विश्व कप के लिए किसे ग्लोबल एम्बेसडर नियुक्त किया है? सचिन तेंदुलकर को। पश्मीना क्राफ्ट किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश से संबंधित है जिसे हाल ही में जीआई टैग दिया गया है? Jammu Kashmir. Global Indian award पाने वाली पहली महिला कौन बनी है? सुधा मूर्ति। दोस्तों, आज के जनरल नॉलेज के पिटारे में हम डिस्कस करेंगे विभिन्न यंत्रों में ऊर्जा का रूपांतरण। जैसे डायनेमो यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है, विद्युत मोटर विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में, मोमबत्ती रासायनिक ऊर्जा को प्रकाश ऊर्जा में, सेल रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में, लाउड स्पीकर विद्युत ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में, माइक्रोफोन ध्वनि ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में और सितार यांत्रिक ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में बदलता है। कल के Current Affairs में जो क्वेश्चन पूछा गया था उसका आंसर है क्रिकेट। तो आपसे ये पूछा गया था कि देवधर ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है, तो ये क्रिकेट से रिलेटेड है, तो इसका आंसर सभी लोगों ने बताया हुआ है। तो इसी प्रकार से आपसे जो क्वेश्चन पूछे जाएं उसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। आज का क्वेश्चन है, यूनेस्को का मुख्यालय कहाँ है? जो भी इसका राइट आंसर हो कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। हमें इंतजार रहेगा आपके आंसर का। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। जय हिंद, वंदे मातरम।